Hello guys, welcome to my channel Info Connect. आजकल आप देख या सुन रहे होंगे कि share market गिर रहा है। इसका कारण भी आप जानते होंगे। कोरोना जैसी महामारी की वजह से देश सभी जगह लॉकडाउन किया गया है। तो आपको भी लगता होगा share market गिर रहा है तो यही समय होगा इन्वेस्ट करने के लिए। तो आप बिल्कुल सही हो, इतने कम दाम में आपको ये सब शेयर नहीं मिलने वाले। तो अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो चलो इस वीडियो में देखते हैं share market में इन्वेस्ट करने के लिए क्या-क्या ज़रूरी है। share market में इन्वेस्ट करने के लिए सबसे पहले आपको demat account खोलना पड़ेगा। तो ये demat account क्या है, demat account क्यों लगता है, कौन-कौन से broker है जो आपको demat account खुलवा के देते हैं, क्या-क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है, ये सभी हम आगे वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ये demat account क्या है। आप सभी के पास अपना बैंक अकाउंट होगा जिसकी मदद से हम मनी ट्रांजैक्शन करते हैं या मनी ट्रांजैक्शन के रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं। वैसे ही share market में आपको अगर इन्वेस्ट करना है तो demat account और trading account की ज़रूरत है। सेबी के दिशा निर्देश के अनुसार डीमैट को छोड़कर किसी अन्य रूप में शेयर बेचा या खरीदा नहीं जा सकता, इसलिए demat account ज़रूरी है। demat account में आप अपने shares, bonds, government securities, mutual funds इत्यादि रख सकते हैं। तो चलो देखते हैं कि ये वर्क कैसे करता है। मान लो अगर आपके पास एसबीआई बैंक का demat account है और आपने रिलायंस के 100 शेयर खरीद लिए। अगर आपने ये शेयर उसी दिन बेच दिए तो इसे इंट्राडे कहते हैं, और अगर वो शेयर उसी दिन नहीं बेचे तो नेक्स्ट डे में वो शेयर आपके demat account में आ जाएंगे, इसको डिलीवरी कहते हैं। आपको इस शेयर का कोई सर्टिफिकेट या फिजिकल प्रूफ नहीं मिलेगा, ये आपके अकाउंट में इलेक्ट्रॉनिक रूप से रहेंगे। तो आप कोई भी शेयर खरीद या बेचते हो तो वो शेयर आपके बैंक कस्टडी में आ जाएगा। तो बैंक को हम डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट बोलेंगे और आपको उस शेयर के ओनर। demat account दो अकाउंट से लिंक होता है, एक सेविंग अकाउंट जिसकी मदद से हम सारे पैसों की ट्रांजैक्शन रखते हैं, और दूसरा trading account जहां शेयर की प्रॉफिट लॉस की सारी ट्रांजैक्शन होती है। trading account broker के पास होता है। अगर आपको trading करनी है, मतलब कोई भी शेयर बाय या सेल करनी है, तो आपको सेविंग अकाउंट से trading account में पैसे ट्रांसफ़र करने पड़ेंगे और उसके बाद आपका सारा पैसा trading account से डेबिट या क्रेडिट होगा। आपका trading account ओपन होने के बाद broker आपको trading प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करके देता है, जैसे कि ऑनलाइन वेबसाइट, मोबाइल ऐप, जिसकी मदद से आप घर बैठे trading कर सकते हैं। तो अब सवाल यह है कि अपना अकाउंट कौन से broker के पास खुलवाना है। कौन से भी broker के पास अपना अकाउंट खुलवाने के पहले ये तीन बातें हमें अच्छी तरह से देखनी चाहिए।
एक, जिसकी सर्विस अच्छी हो, दूसरा जिसका मेंटेनेंस चार्ज सबसे कम हो, और तीसरी इम्पोर्टेंट बात, जो भी हम शेयर बाय या सेल करते हैं उसकी भी एक फ़ीस लगाते हैं, उसको हम ट्रांजैक्शन फ़ी कहते हैं, तो ये भी सबसे कम होनी चाहिए। ये तीन बात आप ध्यान में रखिए। तो अभी हम देखते हैं कि डीमैट अकाउंट ओपन करने के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट ज़रूरी है। Saving bank account, PAN card, Aadhaar card, signature, passport size photo, cancel cheque और इनकम प्रूफ। इसमें इनकम प्रूफ जो है वो ऑप्शनल है। अगर आप सिर्फ स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इनकम प्रूफ की कोई ज़रूरत नहीं। अगर आप डिलीवरेबल करेंसी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको इनकम प्रूफ की ज़रूरत लगेगी। तो अब हम देखते हैं डीमैट अकाउंट के रिलेटेड कौन-कौन से चार्जेस हैं। डीमैट अकाउंट ओपन करने के लिए आपको opening charges देने पड़ेंगे, जो कि 200 से 300 तक हो सकते हैं। पाँच साल पहले यही फ़ीस 5000 तक थी, लेकिन अभी broker के कंपटीशन की वजह से ये फ़ीस कम कर दी है। आपको ईयरली मेंटेनेंस चार्जेस भी देने पड़ेंगे, ये भी करीब 300 या 400 तक हो सकते हैं। और एक इम्पॉर्टेंट चार्जेस जो कि ट्रांजैक्शन फ़ी करके होती है, जो आपको हर एक ट्रांजैक्शन पे देनी पड़ेगी। कई broker इक्विटी में डिलीवरी फ्री देते हैं, लेकिन इंट्राडे पे चार्जेस लगाते हैं, लेकिन ये चार्जेस बीस रुपये से ज़्यादा नहीं होते। अगर आपने एक लाख का भी ट्रांजैक्शन किया तो ये मैक्सिमम बीस रुपये तक चार्जेस लगाते हैं।
तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो।